खैर आज फाइनली इंडिया यूएसए के अगेंस्ट जीत गई एंड uh, सबसे ज़्यादा खुशियाँ हमारे पाकिस्तानी मना रहे कि ए, हम लोग जीत गए। भाई तो कल मुझे ना कुछ बोल रहे थे कि इनको भरोसा नहीं है ये लोग फिर दोबारा से हार जाएंगे। लास्ट टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भी जब इनको साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट जीतना था ये लोग जानबूझ के हार गए थे। 2019 वर्ल्ड कप में भी इनको इंग्लैंड के अगेंस्ट जीतना था ये लोग जानबूझ के हार गए। भाई मैं बहुत टाइम से यही बात करता आ रहा हूँ और मैं अभी भी इसी बात पर अटल रहूँगा कि ऐसा सिचुएशन बनाओ ही मत कि तुम्हें किसी और पर डिपेंड होना पड़े। इवन रियल लाइफ में भी ऐसे सिचुएशन बनाओ ही मत कि तुम्हें किसी और पर डिपेंड होना पड़े कि यार जो है ना वो मेरी लड़ाई लड़ेगा। मेरे वालिद साहब मुझे हमेशा एक बात समझाते कि बेटा कभी भी दूसरे के कंधे पे बंदूक रखकर मत चलाओ। तो सेम वही केस है यहाँ पे भी, हम भी किसी और पे रिलाई कर रहे हैं कि भाई हमारे लिए कोई और मैचेस खेलेगा। हर हर साल का है भाई, हर टूर्नामेंट का है, इसके साथ वो हो जाए, उसकी बस खड्डे में गिर जाए, उस टीम को जुलाब लग जाए, यही केस है हमारा। खैर आज इंडिया ने टॉस जीतकर पहले बॉलिंग चूज किया, जो कि आई थिंक एक अच्छा डिसीजन था। कल के मैच का मैं रिव्यू नहीं बना पाया यार, कल मैं सो गया था जल्दी, आई एम रियली सॉरी, ठीक है, उसके बारे में भी आज बात करेंगे, बट पहले इंडिया वर्सेस यूएसए वाले मैच के बारे में बात करते हैं। तो इंडिया वर्सेस यूएसए वाले मैच के अंदर आज पहले ओपनिंग पे रोहित और कोहली आए, तो वही फिर दोबारा से वही बात यार, विराट कोहली को क्यों भेजते हो तुम लोग ओपनिंग पे? अभी तक उसकी कोई जो है ना टॉप नॉच परफॉर्मेंसेज नहीं है इस टूर्नामेंट में, बट आई होप कि आगे चल के आए सुपर एट में। उसको मत भेजा करो ओपनिंग भाई, ओपनिंग पे वो बंदा ओपनिंग के लिए बना ही नहीं। अब आरसीबी में वो ओपनिंग करता है तो सबको लगता है कि भाई यहाँ पे भी उसको ओपनर ही आना चाहिए, ऐसा नहीं है। वन डाउन पे भेजो, वन डाउन पे आएगा, जब टीम को मुश्किल जो है ना, टीम मुश्किल में पड़ेगी तो इनिंग्स को वो बिल्ड कर पाएगा। ओपनिंग पे आई थिंक यशस्वी जायसवाल को होना चाहिए कंपेयर टू विराट कोहली। यशस्वी जायसवाल और रोहित शर्मा को ओपनिंग करना चाहिए और विराट कोहली को वन डाउन आना चाहिए इन माय ओपिनियन। फिर आते हैं ऋषभ पंत और सूर्यकुमार यादव। ऋषभपंत ने थोड़ी बहुत इनिंग्स बिल्ड करने की कोशिश की, लेकिन वो भी बेचारा ज्यादा, वो भी ज्यादा देर टिक नहीं पाया। लेकिन फिर सूर्यकुमारयादव ने आज अपनी क्लास दिखाई। यही बात मैं बोलता आ रहा हूं कि भाई हमारे पास यही चीज नहीं है जो उनके पास है, मिडल ऑर्डर। हमारे पास ओपनर्स भरे पड़े हैं। हमारे पास ओपनर्स पता है कौन कौन है? अहमद शहजाद हो गया। अहमद शहजाद इसलिए नहीं कि अब टीवी शोज में आ रहा है तो मैं उसकी बात कर रहा हूँ, भाई अभी भी वो रिटायर नहीं है, उसकी फॉर्म है तो अभी भी वो आ सकता है। तो ओपनिंग अहमद शहजाद, साहिबजादा फरहान, साइम अयूब, रिजवान भी ओपन करता है, बाबर भी ओपन करता है, फ़खर जमान, उस्मान खान यूएई में भाई वो ओपनिंग ही करता था, अब हमने इसको तीसरे नंबर पे वन डाउन पे ला दिया है, अब उससे बैटिंग हो ही नहीं रही बेचारे से। तो उस्मान खान, ये कुछ सात आठ बैट्समैन है भाई हमारे पास, तकरीबन सात आठ ओपनर्स हैं, ठीक है। मिडल ऑर्डर का कोई बैट्समैन है ही नहीं। मेरा फेवरेट मोहम्मद हारिस, हारिस गूगल ने ये बात बहुत ही अच्छी बोली थी कि भाई टी ट्वेंटी के अंदर ओपनिंग करना बहुत ही ईजी, और ये बात बिल्कुल सच है, मैं भी इस बात को मानता हूँ, सबसे ईजीएस्ट फॉर्मेट तो है टी ट्वेंटी, लेकिन टी ट्वेंटी के अंदर भाई ओपनिंग करना ज़्यादा ईजी है कंपेयर टू मिडल ऑर्डर। अब मैं चाहता हूँ कि यार प्लीज़, वैसे आ, हमारे मोहसिन नकवी साहब ने बोला भी है कि जो है ना ये प्लेयर्स वापस आएंगे, इनकी सर्जरी होगी, इन पे एक्शन लिया जाएगा सही मायनों का, आई होप के लिया जाए। प्लीज़ मोहसिन साहब आप ले लो इन पे एक्शन। उन्होंने ऐसा बोला तो है, एंड आई होप कि वो एक्शन लेंगे, क्योंकि जिस तरह की उनकी पर्सनैलिटी है लगता तो है कि वो एक्शन लेंगे। सो आई होप कि एक्शन हो इन पे। और आई थिंक इनकी जो टो, टोली बनी हुई है ना, इनका जो इनकी जो ग्रुप बंदी है वो टूट जानी चाहिए, ताकि पाकिस्तान टीम को एक अच्छा डायरेक्शन मिल पाए, क्योंकि मिडिल ऑर्डर का बैट्समैन हमारे पास है ही नहीं। हम लोग इतने सालों से ठुल्ले पे ही चल रहे थे, एक्सपोज नहीं हो रहे थे, किस्मत हमारे साथ थी, अब किस्मत हमारे साथ है नहीं, तो अब हम लोग एक्सपोज हो चुके हैं कि हमारे पास मिडिल ऑर्डर है ही नहीं, सारे के सारे टॉप ऑर्डर के बैट्समैन भरे पड़े हैं। ईगो बहुत ज़्यादा है ना हमारे बाबर साहब की, मोहम्मद हारिस को तो लेना नहीं, आमिर जमाल को तो लेना नहीं, क्योंकि ईगो बहुत ज़्यादा है ना यार, ईगो ज़्यादा वैल्यूएबल है कंपेयर टू कंट्री। खैर ओवरऑल इंडिया ने बहुत ही कमाल का परफॉर्मेंस दिया, स्पेशली अर्शदीप पाजी ने गोकुलधाम सोसाइटी में बॉलिंग करता था नहीं ये जीपीएल में, गोकुलधाम प्रीमियर लीग के अंदर हमारा गोगी, गोगी अब बड़ा हो गया गोगी भाई। तो खैर अर्शदीप पाजी ने आज बॉलिंग की, चार ओवर्स के अंदर उसने चार विकेटें ली और नौ रन दिए। I think 2.25 की इकॉनमी के साथ कमाल की इकॉनमी थी। और आज एक चीज़ तुम लोग नोट कर रहे होगे, यूएसए ने भी ये प्रूव करा कि वो कोई ईजी टीम नहीं है, क्योंकि जिस तरह की उन्होंने क्रिकेट खेली है, अच्छी क्रिकेट खेली है उन्होंने, तारीफ उनकी भी करनी पड़ेगी, ठीक है। लेकिन उसके अलावा मैं एक और बात करने जा रहा हूं कि भाई, उसके अलावा मैं एक और बात करना चाहूंगा कि कल के मैच में काफ़ी लोग ये कह रहे थे कि जी पाकिस्तान ने जो है ना सेवनटीन एटीन ओवर के अंदर चेस किया, ये अच्छा नहीं हुआ है। खैर कल भी मैं वैसे वीडियो बना नहीं पाया, लेकिन कल भी मैं यही कहना चाहता था कि ये कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम है नहीं, क्योंकि इस ग्राउंड पर जितने भी मैचेस हुए हैं वो इसी टारगेट के हुए हैं और यही इसी सिचुएशन के अंदर ही चेज हुए हैं भाई। साउथ अफ्रीका वाला मैच तुम देख लो, साउथ अफ्रीका वर्सेस नेदरलैंड्स, उसके अलावा साउथ अफ्रीका वर्सेस श्रीलंका, ये इसी पिच पे हुए हैं भाई वो मैचेस भी। उन्होंने साउथ अफ्रीका वर्सेस श्रीलंका वाला मैच तो 77 का टारगेट था यार, उन्होंने फिफ्टींथ ओवर के अंदर चेस करा। तो जाहिर सी बात है भाई, जिस हिसाब की पिच है उसी हिसाब से ही चलेंगे। लेकिन खैर अगर फोर्टीन या फिफ्टीन ओवर में चेस कर लेते तो ज़्यादा बेटर रहता। लेकिन मैं चाहता हूँ कि हम लोग सुपर एट के लिए क्वालिफाई करें ताकि हमें नेक्स्ट टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफायर ना खेलना पड़े। लेकिन मैं ये भी चाहता हूँ कि सुपर एट के अंदर हम जलील हों ताकि हमारी आवाम भूल ना जाए, क्योंकि हमारी आवाम बेचारी बहुत सेंटी है ना, काफ़ी इमोशनल है, इनके इमोशंस जुड़ते हैं क्रिकेट से। तो अगर ये लोग वैसे तो जीतने वाली शक्लें हैं नहीं है, अगर तुक्के से तुक्के से ये लोग सुपर एट को क्लियर करके सेमीज तक चले जाना, फिर हमारे जो है ना कप्तान साहब के पास एक बहाना होगा, जी हम लोग ना सेमीज तक पहुंचे थे। जैसे टेस्ट मैच का हम लोग कहते हैं ना, हारे नहीं थे वो ड्रॉ हुआ था। भाई आप ये मत बोलो ड्रॉ हुआ था, आ, हम लोग टेस्ट मैचेस खेलते ही ड्रॉ करने के लिए, जीतने के लिए हम लोग खेलते ही नहीं है। वो तो अभी श्रीलंका के साथ हमारी लास्ट सीरीज थी टेस्ट मैचेस की, नहीं लास्ट नहीं थी, उससे पहले ऑस्ट्रेलिया वाली सीरीज थी लास्ट, उससे पहले श्रीलंका के साथ हमारी सीरीज थी दो टेस्ट मैचेस की, वो हमने टू नील ईजिली जीता था, क्योंकि श्रीलंका टेस्ट के अंदर टेस्ट के अंदर क्या अब तो किसी भी फॉर्मेट के अंदर कोई ज़्यादा तोप नहीं है, अब तो उनकी टीम उस हिसाब से है भी नहीं, तो श्रीलंका को हमने जीता। अदरवाइज हमने कोई टॉप क्वालिटी की टीम को अभी तक नहीं जीता टेस्ट में पिछले एक डेढ़ नहीं एक डेढ़ से ज़्यादा दो तीन सालों से। तो हमने पिछले दो तीन सालों से कोई टॉप टीम को नहीं जीता टेस्ट जो है ना टेस्ट सीरीज के अंदर, हर कोई हमें धो के चला जाता है। इंग्लैंड हमारे घर पे आती है, हमें थ्री नील से हरा के चली जाती है। तो फिर दोबारा से कप्तान साहब को मौका मिल जाएगा भाई, उनको बहाना मिल जाएगा कि जी हम लोग ना सेमीज तक पहुंचे थे, तो भाई कोई जरूरत नहीं है। मैं चाहता हूँ कि सुपर एट में हम लोग जाएं, लेकिन सुपर एट से जलील होकर फिर दोबारा से आ जाएं अपने घर। ये हो गया। उसके अलावा मैं आप सबको ये बोलना चाहता हूँ कि यार यूएसए और आयरलैंड वाला जो मैच है अपकमिंग, उसके अंदर बारिश के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। अगर वो मैच धुल जाता है तो पाकिस्तान सीधा भाई उनका टिकट कट जाएगा लाहौर एयरपोर्ट के लिए। मैं अपने जो है ना ये इंडियंस दोस्तों को बता दूं जो हमें ट्रोल करते वक्त कहते हैं कि जी पाकिस्तान कराची एयरपोर्ट के लिए टेक ऑफ करने वाली है, भाई कराची एयरपोर्ट के लिए नहीं, लाहौर एयरपोर्ट के लिए। ये लोग लाहौर जाते हैं, कराची नहीं आते हैं। ये बता दूं, ये एक बात क्लियर कर दूं, लाहौर जाते हैं भाई ये लोग, तो लाहौर एयरपोर्ट के लिए। खैर वैसे अगर बारिश हो जाती है, एक एक पॉइंट मिल जाता है दोनों को, तो हमारे तो लग जाएंगे, ठीक है। हमारे तो खैर पहले से ही लगे हुए हैं, ठीक है। इज्जत की धज्जियां उड़ी पड़ी है, पूरी दुनिया हम पे थू थू कर रही है, ठीक है। इवन अब मुझे ये बात की खुशी हो रही है कि हमारी आवाम भी इन पे, इनके ऊपर थू थू कर रही है, जो कि ये बहुत बहुत पहले से डिजर्व करते थे। जिस तरह ये लोग फिटनेस टेस्ट देते नहीं थे मिकी आर्थर को, यो यो टेस्ट इनका होता ही नहीं था, इतना इतना पेट निकला हुआ है। अबे वो जो यूएसए का, यूएसए वाला मैच तुम लोगों ने देखा था ना, पाकिस्तान वर्सेस यूएसए, उसके अंदर एक अंपायर आया था छह फुट का, लंबा सा अंपायर था, बॉडी बिल्डर। अबे उसकी फिटनेस ज़्यादा अच्छी है babarazam से, यकीन मानो। खैर मैं जिस जगह पे देखो बंदा सही होता है वहां पे उसको सही बोलो, जिस जगह पे वो गलत होता है वहां पे उसको गलत बोलो। रिजवान जो भी बोलो तुम रिजवान को, लेकिन रिजवान की फिटनेस तो है, रिजवान की फिटनेस अच्छी है, शाहीन शाह अफरीदी की फिटनेस अच्छी है, फिटनेस तो है इनमें, मोहम्मद आमिर की फिटनेस अच्छी है, babarazam की फिटनेस मुझे अच्छी नहीं लगी। आई थिंक इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद इन्होंने जो ग्रुप बंदी की है ना, इनका जो ये ग्रुप है जो सबको कंट्रोल करना चाहते हैं, तो इनको थोड़ा सा डंडा किया जाए ताकि ये लोग अपने फिटनेस पे फोकस करें। न्यारियां फोड़ी जा रही है, फिटनेस की तो कोई फिक्र है ही नहीं। एक वो हमारा कोहली है जिसने आठ नौ साल से मिठाई खाई ही नहीं है भाई। वो बंदा कहता है कि भाई मैं शुगर से दूर रहता हूँ, लेकिन ऑब्वियसली इंसान को शुगर लेवल भी जो है ना मेंटेन करना पड़ता है, लेकिन वो कहता है कि भाई मैं फ्रूट्स वगैरह खा के इसको मेंटेन करता हूँ किसी तरह। तो एक वो है जो अपने फिटनेस पे इतना ध्यान देता है और एक हम है। अब जी कुछ जो है ना इनके पाँच परसेंट फैंस रहते हैं जिनको इनकी रियलिटी नहीं पता, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह सबको इनकी रियलिटी पता चल चुकी है। लेकिन अभी भी जो पाँच परसेंट हमारे पाकिस्तानी है ना जिनको इनकी रियलिटी पता होते हुए बावजूद फिर भी वो बेगैरत बने पड़े जो इनको डिफेंड कर रहे हैं, वो कहेंगे जी फिटनेस तो rohitsharma की नहीं है। अबे rohitsharma की परफॉर्मेंस तुमने देखी है? फिटनेस भले नहीं है लेकिन परफॉर्मेंस है उसकी। आयरलैंड वाले मैच में वो फिफ्टी बना के गया है, इसी ग्राउंड पे, इसी पिच पे, इन्हीं कंडीशंस में थर्टी नाइन बॉल्स पे वो फिफ्टी बना के गया है, पचास बॉलों पे उसने फिफ्टी नहीं बनाई। rohitsharma की परफॉर्मेंस तुमने देखी है? लास्ट ओडीआई वर्ल्ड कप में तुमने उसकी परफॉर्मेंस देखी थी? बट आई थिंक कि फिटनेस पे ध्यान देना पड़ेगा बाबर को और बैटिंग पे भी ध्यान देना पड़ेगा। फिर दोबारा से सेम शॉट में वो आउट हुए, इंडिया वाले मैच में भी इसी शॉट पे आउट हुए, स्लिप पे खड़ा हुआ था फील्डर और उनको उन्होंने अपना कैच दे दिया। और फिर उसके अलावा Canada वाले मैच में भी वो सेम शॉट पे आउट हुए और पहली मर्तबा वो गुस्से में दिखे। रमीज़ राजा ने पूछा भी था कि पहली मर्तबा आप आउट होकर थोड़े से गुस्सा हो गए क्यों, तो उन्होंने कहा मैं सेम शॉट पे आउट हो गया इसलिए। फैन बनो अच्छी बात है, लेकिन जहां पे गलत है वहां पे क्रिटिसाइज करो। दो हज़ार इक्कीस का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप आप लोग सेमीज में आ रहे, चलो खैर है यार, आपने पूरा टूर्नामेंट बहुत ही रिस्पेक्टिव वे में खेला, आपने बहुत ही कमाल की मेमोरेबल हिस्टोरिक परफॉर्मेंसेस दी, ठीक है मान लिया, खैर पहला, पहला टूर्नामेंट था आपका एज कैप्टन, तो खैर चलो कुछ नहीं होता। दो हज़ार बाईस का एशिया कप फाइनल हारे तब भी सपोर्ट किया, चलो खैर है। दो हज़ार बाईस का T twenty world cup final हारे तब भी सपोर्ट किया।
2023 का वो जो एशिया कप के अंदर हम लोग श्रीलंका वाला मैच हारे थे ना, एक तरह का वो सेमीफाइनल था, वो मैच जब हम लोग हारे ना, वहां से भाई मैं डगमगा गया। लेकिन फिर भी 2023 में बेगरतों की तरह इनको सपोर्ट करता गया मैं कि भाई अब ये कुछ उखाड़ेंगे, अब ये कुछ उखाड़ेंगे, लेकिन 2023 वर्ल्ड कप में भी कुछ नहीं हुआ। लेकिन उसके बाद मैंने खुद को संभाल लिया कि भाई अब इनसे कुछ नहीं होना। लेकिन फिर भी उम्मीदें लेके न्यूजीलैंड की सी टीम के अगेंस्ट हमारी सीरीज हुई, जब ये ड्रॉ हो गया ना, तब मेरी वीडियोस उठा के देख लो, मेरी छह सात वीडियोस पिछली उठा के देख लो, उनके अंदर मैंने यही बोला हुआ है कि भाई इस टीम के साथ कुछ नहीं होना, और ठीक वैसा ही हो रहा है। खैर I think Rohit Sharma is a brave captain, Babar को सीखना चाहिए, सीखने में कोई बुराई नहीं है। इंडिया पाकिस्तान वाले मैच में भी उसने अक्षर पटेल को फोर्थ नंबर पे भेजा भाई, हिम्मत देख लो उस बंदे की, कहता है आर या पार भाई तू जा। अक्षर पटेल को उसने फोर्थ पे भेजा। उस बंदे का दिमाग चेक करो। और पता है अभी भी कैप्टनसी अकेला अकेला रोहित नहीं करता, ऑब्वियसली कैप्टन तो रोहित है, लेकिन विराट भी हर डिसीजन में उस बंदे के साथ है। जब उन्होंने देखा ना कि भाई 40 बॉल्स पे 45 रन चाहिए और ये टुक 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 में लगे हुए, तभी भाई वो बंदा समझ गया कि हम चेस करने वाली शक्लें हैं ही नहीं। वहीं से उसने गेम में जोर डालना शुरू कर दिया। Then फिर लास्ट ओवर अर्शदीप को देना एक बहुत बड़ा रिस्क था, बट फिर भी रोहित ने कहा भाई तू जा, या तो आर या पार, या तो तू चक्के खाएगा। लेकिन खैर ऐसा कुछ हुआ नहीं, या तो भाई जो है ना मैच हम लोग हार जाएंगे या तो जीत जाएंगे, ऐसा ही होगा। बट हिम्मत को दाद देनी पड़ेगी उस बंदे की कि ओवरऑल पूरा टूर्नामेंट वो अच्छा खेलता है। बाकी खैर नॉकआउट्स में जीतना नसीब की बात है और प्रेशर भी वो लोग हैंडल नहीं कर पाते फिर, जैसे कि हमें लास्ट वर्ल्ड कप फाइनल में देखने को मिला और लास्ट टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में देखने को मिला इंडिया की तरफ से। बट I hope कि इस साल इंडिया कुछ अच्छा करे और मैं दिल से चाहता हूँ कि इंडिया ये ट्रॉफी जीते, क्योंकि क्योंकि ट्रॉफी एशिया में आनी चाहिए भाई। पाकिस्तान यानी हम हम और श्रीलंका और बांग्लादेश, हम तीनों तो भाई देखो ट्रॉफी लाने वाली शक्लें फिलहाल है नहीं, तो आप ले आओ तो हमें खुशी, मुझे तो पर्सनली दिल से खुशी होगी क्योंकि यार एटलीस्ट rohitsharma और viratkohli अब इतने टाइम के बाद लास्ट ट्रॉफी उन्होंने 2013 में जीती थी चैंपियंस ट्रॉफी में, एंड अब वो एक ट्रॉफी डिजर्व करते हैं क्योंकि rohitsharma तो यार मुझे नहीं लगता कि अब वो ज़्यादा खेलेगा, बट I think उसको वो जितना भी खेल रहा है हमें उसकी क्रिकेट को एंजॉय करना चाहिए, क्योंकि क्योंकि आई थिंक वो एक या डेढ़ साल ज़्यादा से ज़्यादा खेलेगा। वो नेक्स्ट ईयर चैंपियंस ट्रॉफी के बाद मोस्ट प्रॉबेबली अपनी uh, जो है ना रिटायरमेंट अनाउंस कर देगा। उसके अलावा viratkohli लेकिन अभी खेलेगा, viratkohli खेलेगा भी क्योंकि he is thirty five years old now, वो अभी खेलेगा, उसके, उसका अभी टाइम है उसके रिटायरमेंट में। उसके अलावा एक और चीज़ मैं नोट करते जा रहा हूँ भाई, इंडिया के अंदर बैकअप प्लान है जो कि हमारे पास नहीं है। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। डोमेस्टिक सर्कल हमारा कुछ है ही नहीं, डोमेस्टिक के अंदर प्लेयर्स भरे पड़े हैं भाई। ये चार ओवर के बॉलर्स आपको ओडीआई वर्ल्ड कप और वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप नहीं जिता पाएंगे, टेस्ट में आपके नेशन को नंबर वन नहीं बना पाएंगे। ये चार ओवर के बॉलर्स है भाई, जैसे हमारा प्यारा टेपिया भाई, हारिस भाई, मैं नो डिसरिस्पेक्ट टू हारिस लेकिन वो चार ओवर्स का बॉलर है। आपने जी उसको ओडीआई वर्ल्ड कप में भेज दिया, आपने उसको टेस्ट में, टेस्ट सीरीज में भी ये लोग भेजना चाहते थे भाई ऑस्ट्रेलिया वाले, लेकिन वो उस बंदे की समझदारी थी कि वो गया नहीं, क्योंकि उसको पता है भाई वो चार ओवर्स का बॉलर है, उसके साथ नहीं होंगे भाई बीस बीस पच्चीस पच्चीस ओवर्स, ठीक है।
लेकिन डोमेस्टिक के अंदर से आप प्लेयर्स निकाल ही नहीं रहे हैं। आपकी जो सो कॉल्ड पीएसएल लीग है, जिसको हम अपने दिल बहलाने के लिए कहते हैं जी आ रहे हैं आ रहे हैं बड़े प्लेयर्स, लेकिन बड़े प्लेयर्स मुश्किल से दो या तीन होते हैं। एक तो रसी वेंडर डसेन है साउथ अफ्रीका का, ऊपर से कुछ ही बड़े प्लेयर्स थे यार, तीन या चार, ठीक है। आईपीएल की तरफ बड़े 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 प्लेयर्स भरे पड़े नहीं थे, तो ये सीन था। लेकिन हम फिर भी अपने दिल को दिलासा देते कि अब आएंगे अब आएंगे। खैर मोहसिन नकवी साहब ने कहा कि इस मरतबा पीएसएल ग्लोबल लेवल पे किया जाएगा, लेकिन पहले भाई अपने डोमेस्टिक पे तो ध्यान देना चाहिए हमें सर। डोमेस्टिक से प्लेयर निकालिए, इनको साइडलाइन कीजिए, इनको इनको भी कहिए कि भाई जाओ डोमेस्टिक में परफॉर्म करो और आओ। बहुत सारे प्लेयर्स डोमेस्टिक में परफॉर्म करें। अहमद शहजाद की बात मुझे काफ़ी अच्छी लगी, लेकिन उनको चांसेस नहीं मिल रहे, मुझे भी अब तक समझ नहीं आ रहा। इतना तो सबको पता है, इतना तो तुम भी जानते हो, मैं भी जानता हूँ। ये चार ओवर्स के बॉलर, टी ट्वेंटी के बैट्समैन भाई नहीं होते यार। सूर्य कुमार यादव को ही देख लो, टी ट्वेंटी में वो गजब का बैट्समैन है, बट ओडीआई के अंदर और टेस्ट के अंदर वो डिजर्व ही नहीं करता खेलना भाई, क्योंकि जिस तरह की घटिया परफॉर्मेंसेज हैं उसकी ओडीआईज और टेस्ट के अंदर, बट टी ट्वेंटी के अंदर बंदा तबाही खेलता है। ये चीज़ है इंडिया के अंदर भाई, वो प्लेयर्स रेडी करते जा रहे हैं। अभी भी अभी भी अभी rohitsharma कैप्टन है ना, टी ट्वेंटी आई की कैप्टनसी मोस्ट प्रॉब्ली हार्दिक पांड्या को मिलेगी। धोनी जब था ना, वो भाई rohitsharma और viratkohli को तैयार करके गया। मोहम्मद आमिर ने बहुत टाइम पहले ये बात कही थी, लेकिन उस टाइम जो है ना हम सब पे भूत सरा हुआ था हमारे सो कॉल्ड किंग के लिए, तो फिर हमारे कुछ बेवकूफ़ किस्म के पाकिस्तानी कहते थे जी उनकी तारीफ कर रहा है। भाई सच कह रहा है, कोई तारीफ वाली बात नहीं, और ये बिल्कुल सच है। अब तो खैर सारे पाकिस्तानी मानते हैं, और मैं जेन्युइनली बोल रहा हूँ एज पाकिस्तानी, काफ़ी ज़्यादा पाकिस्तानियों के दिल में धोनी के लिए, काफ़ी इंडियन प्लेयर्स के लिए, फॉरेन प्लेयर्स के लिए बहुत रिस्पेक्ट है। सिर्फ कुछ को छोड़ के जो अपनी दुनिया में घूमते हैं, ठीक है, कि जी हम सबसे डरते हैं, वो उमर शरीफ साहब की बात होगी ना कि जी हमें लगता है कि सब हमसे डर रहे हैं, लेकिन असल में हमसे कोई नहीं डर रहा। तो वही बात है भाई, हमें लगता है कि हमारी टीम बड़ी डेडली है, लेकिन हमसे सच में कोई नहीं डर रहा होता। तो सेम यही सिचुएशन है। तब मोहम्मद आमिर ने बोला था कि वो आपको टीम बना के दे के गया है, ठीक है, उसने विराट को तैयार किया, रोहित को तैयार किया, और अब वो अपनी कैप्टनसी के अंदर हार्दिक पांड्या और rishabhpant को तैयार कर रहा है। और लिख के रख लो, rishabhpant आने वाले वक्त में इंडियन ओडीआई टीम का और टेस्ट टीम का कैप्टन बनेगा after Rohit after rohitsharma। Yes, rohitsharma के बाद मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि rishabhpant को ये लोग ओडीआई और टेस्ट टीम की कैप्टनसी सौंपेंगे, ठीक है। हार्दिक पांड्या टी ट्वेंटी के अंदर कैप्टन बनेगा, मुझे ऐसा लगता है, ठीक है, बट बाकी खैर देखते हैं। तो वो अपने पीछे लड़के तैयार करता जा रहा है। हमारे प्लेयर्स को जब कैप्टनसी मिलती है ना भाई, वो खुद को पता नहीं कोई अलग ही मखलूक समझने लगते हैं कि भाई बस हम हैं, हम करेंगे। डिजर्विंग बंदों को देखते नहीं, वो अपनी औकात भूल जाते हैं कि भाई एक दिन जो है ना हम भी इसी तरह के गरीब बच्चे थे और हम भी मुश्किल से मेहनत कर करके हम हम लोग यहाँ तक पहुंचे। जब पहुंच जाते फिर लोग फिर ये लोग अपनी औकात भूल जाते हैं। ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस बता रहा हूँ। viratkohli भी एक गरीब घराने से आया, कोई बहुत ज़्यादा सिफारिशें नहीं थी उसकी, वो भी एक नॉर्मल मिडिल क्लास फैमिली से आया था, लेकिन उसने खुद को प्रूव करा, वक्त के साथ खुद को इंप्रूव करा। पहले वो काफ़ी अग्रेसिव दिखता था, लेकिन अब वो काफ़ी काइंड, प्यारा सा कूल इंसान है। पहले वो बहुत ज़्यादा अग्रेशन दिखाता था फील्ड पे। तो ये एक जो है ना वक्त के साथ साथ इंसान इंप्रूव करता है। हमारे बाबर साहब, कोहली को एक बंदे ने ये बोल दिया कि आपको क-, सचिन से कंपेयर किया जाता है तो आपको कैसा लगता है? कोहली भाई साफ साफ बोल रहा है कि यार आप मुझे एक ऐसे इंसान से कंपेयर कर रहे हो जिसको देख के मैंने क्रिकेट देखना स्टार्ट, क्रिकेट खेलना स्टार्ट किया है, तो मेरी, मेरा और उसका कंपैरिजन बनता ही नहीं है। और हमारे बाबर साहब, एक तो उर्दू भी ठीक से नहीं आती बेचारों को, बस पंजाबी ए की है, ए कहना है, बस यही आती है इनको। खैर भाई साहब उर्दू में जब रमीज राजा ने उससे पूछा कि आपको इतने बड़े प्लेयर से कंपेयर किया जाता है तो आपको कैसा फील होता है, तो भाई कहते हैं अ, बहुत अच्छा लगता है कि आपको कंपैरिजन किया जाता है। गौर से सुनना, आपको कंपैरिजन किया जाता है, आपको कंपेयर किया जाता है नहीं, आपका कंपैरिजन किया जाता है नहीं, आपको कंपैरिजन किया जाता है। ना उर्दू आती है ना इंग्लिश आती है, भाई अल्लाह को मानो यार। भाई तू इतना भी बोल देना कि एक मरतबा मीडिया में आके बोल दे कि भाई मेरा और उसका कोई मुकाबला ही नहीं है, ही इज़ माई सीनियर, ठीक है। हाँ मैंने उनसे काफ़ी चीज़ें सीखी हैं, हमेशा से यही चाहता हूँ। हाँ अच्छा ये भी नहीं कहता कि यार मैं जब भी उनसे फील्ड में मिलता हूँ तो मेरी यही कोशिश रहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें उनसे सीखूँ, तो नहीं आ, हमेशा जब उनसे मुलाकात हुई तो यही कि उनसे चीज़ें लूँ। ये क्या बात हुई, चीज़ें लूँ? भाई चीज़ें सीखूँ, नई नई चीज़ें सीखूँ, जो गलतियाँ करता हूँ उनसे पूछूँ एज सीनियर कि आप इन सब चीज़ों को कैसे हैंडल करते हैं, ये बात होती है। एक मरतबा तू ओपनली बोल दे कि भाई वो प्लेयर अलग है, मैं अलग हूँ, भाई हमारा कंपैरिजन बनता ही नहीं, he is a legend, he is a living legend. एक मरतबा तू ओपनली बोल दे भाई, जो तेरी रिस्पेक्ट नहीं करते वो भी कर लेंगे, लेकिन तू अपनी दुनिया में भाई घूमे कि मैं कोई बड़ा तुर्रम खान हूँ, तो भाई लर्न करने में कोई बुराई नहीं है भाई, सीखो उनसे, सिंपल सी बात है। लेकिन खैर आई थिंक फिर दोबारा से इनको जब ले आया जाएगा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से तो इनके ऊपर जो है ना सही मायनों में एक्शन लेना चाहिए, क्योंकि जिस तरह की हालत इन्होंने अभी फिलहाल की है पाकिस्तान क्रिकेट टीम की, तो उसको सुधरने में ही बहुत टाइम लग जाएगा। तो हाँ मैं ये भी कह रहा था कि भाई वो अपने साथ साथ लड़कों को तैयार कर रहे हैं, हमारे साथ तो अपने लड़कों को तैयार ही नहीं कर रहे। अब हैरान है कि नया कैप्टन किसको बनाए, क्योंकि बाबर आजम, शादाब खान, इतनी बड़ी बात कर रहा हूँ मैं, बाबर आजम, शादाब खान, इन सब की ग्रुप बंदी है भाई, इनमें से भी अगर किसी को बना लिया तब भी मसला हो जाएगा। तो किसी ऐसे बंदे को बनाना चाहिए जो सच में भाई डिजर्विंग हो। अगर टू बी ऑनेस्ट तुम लोग शायद मेरा जो है ना मेरी बात सुन के तुम लोग थोड़े से शॉक्ड रह जाओगे, but this is the reality. I personally think कि इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद फिलहाल टी ट्वेंटी आईज की कैप्टनसी मोहम्मद आमिर को देनी चाहिए। टेस्ट में तो हमारा शान भाई है, शान मसूद ठीक है टेस्ट में, टी ट्वेंटी आईज के अंदर आई थिंक मोहम्मद आमिर को कैप्टनसी दे देनी चाहिए कंपेयर टू बाबर आजम, क्योंकि वो बंदा एक्सपीरियंस भी है, वो चीज़ों को हैंडल करना भी जानता है और मुझे यकीन है कि वो बंदा सही डिसीजन लेगा, ठीक है। तो आई थिंक मोहम्मद आमिर को जो है ना अगर टेस्ट की सॉरी टी ट्वेंटी आईज की कैप्टनसी मिलती है तो अच्छा है। बाकी ओडीआईज फिलहाल सीरीज है भी नहीं हमारी, तो ओडीआईज का बाद में देखते हैं कि भाई किसको कैप्टनसी देनी है, वो बात की बात है। लेकिन अभी फिलहाल I think T twenty Is के अंदर मोहम्मद आमिर हो गया, तो आई थिंक उनको अगर कैप्टनसी मिलती है तो अच्छा है। इतनी बड़ी बात कर रहा हूँ मैं। बाकी विकेट कीपर हमारे पास कोई और प्रॉपर है नहीं, रिजवान को आप जैसा भी बोल लो जो भी बोल लो, लेकिन विकेट कीपर वो अच्छा है अभी फिलहाल इस सिचुएशन के मुताबिक बोल रहा हूँ अभी फिलहाल, क्योंकि हमारे पास और कोई अच्छा विकेट कीपर है नहीं सिवाय मोहम्मद हारिस के। लेकिन हमारे कप्तान साहब की ईगो बहुत ज्यादा है ना, उसको टीम में लेंगे नहीं क्योंकि उनकी ईगो बहुत ज्यादा है, उनको अनफॉलो कर दिया। अब मोहम्मद रिजवान अच्छा परफॉर्म करता रहा, ज्यादा से ज्यादा वो चार या पांच साल खेलेगा भाई ज्यादा से ज्यादा। हमें उसके बाद भी एक विकेट कीपर बैट्समैन की जरूरत है ना प्रॉपर, तो मोहम्मद हारिस है वो, मुझे पर्सनली ये लगता है, तो उन पर फोकस करना चाहिए। और उनके अलावा हमारे पास कोई विकेट कीपिंग बैट्समैन नहीं है। इंडिया को देख लो भाई, इंडिया के पास कितने प्रॉपर विकेट कीपर बैट्समैन है, पार्ट टाइम नहीं प्रॉपर, जैसे उस्मान खान है ना हमारे पास पार्ट टाइम, पार्ट टाइम नहीं प्रॉपर विकेट कीपर बैट्समैन है भाई इंडिया के पास। उनका मेन विकेट कीपर बैट्समैन है ऋषभ पंत, जो कि ओडीआई, टेस्ट, टी ट्वेंटी तीनों फॉर्मेट्स के अंदर मस्त बैठता है भाई, फिट है वो बंदा।
ओडीआईज के अंदर भी, टेस्ट के अंदर भी, टी ट्वेंटी आईज के अंदर भी, और वो यंगस्टर है, उसका इंटरेस्ट देख रहे हो गेम के लिए, उसका पैशन देख रहे हो भाई तीनों फॉर्मेट्स का। ये होता है भाई एक जुनून क्रिकेट के लिए। Rishabh Pant proper wicket keeper batsman, KL Rahul proper wicket keeper batsman, Sanju Samson proper wicket keeper batsman, Ishan Kishan is a proper wicket keeper batsman. अबे चार चार ऑप्शन है उनके पास, उनको परेशानी है ही नहीं। एक हम हैं जो हमें कुछ पता ही नहीं कि फ्यूचर में क्या होने वाला है। खैर नेक्स्ट मैच हमारा होने वाला है आयरलैंड के अगेंस्ट, तो देखते हैं कि उसके अगेंस्ट हम लोग क्या जो है ना तीर मारते हैं, और यूएसए और आयरलैंड वाले मैच में क्या होता है, क्या बारिश होती है, ठीक है, या फिर आयरलैंड हरा देगा यूएसए को। तो खैर अपने आप में ये एक सवालिया जुमला है, तो खैर वो तो तब पता चलेगा। आज की वीडियो काफ़ी लंबी हो गई, आई होप कि आप सबको वीडियो अच्छी लगी। तो फिलहाल वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और मैं मिलूंगा next time with more CricReview. तब तक के लिए गुड बाय।